हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं deepaksahu MYSUCCESSTEAM से आज एक छोटा सा टॉपिक लेके आया हूँ क्रिस्टल आईसी का। ये के हैंडसेट आया है मेरे पास में एम तीन सौ सत्रह एफ का, जो डेड कंडीशन में आया है और कस्टमर के पास में आया था ये हैंडसेट नेटवर्क रिपेयर के लिए। तो इसने जाली जब उतारा है, उतारते टाइम इसने क्रिस्टल आईसी को तोड़ दिया है, ठीक है। तो हम इस टॉपिक, ये वीडियो के अंदर में इस टॉपिक में बात करेंगे कि इस क्रिस्टल आईसी को हमको बाईपास कैसे करना है, ठीक है। मेरे को लगा कि ये थोड़ा शेयर करने लायक है तो मैं इसको शेयर करता हूँ आप लोगों के साथ में। और एक्चुअल में ये जो क्रिस्टल आईसी है इसको बाईपास कैसे करना है इस वीडियो के थ्रू से मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करूँगा, ताकि आपके भी हाथ से यदि कभी टूट जाता है तो इसको आपको कैसे रिपेयर करना है और कैसे बाईपास करना है, क्योंकि आज तक हम लोग only O V P, O V P bypass किए हैं। तो ये क्रिस्टल आईसी है, इसको हम बाईपास करेंगे, ठीक है। इससे पहले मैं और कर चुका हूँ, लेकिन ये लगा मेरे को कि इसको शेयर करना चाहिए। इसको यहाँ पर देखिए, बोर्ड को मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ। इसको ऑलरेडी सामने वाले ने बाईपास किया हुआ है, लेकिन अनसक्सेसफुल हुआ है वहाँ। ये जहाँ पर आपको ये दिखाई दे रहा है कि ये पेंट है ना, ये पेंट जो लगा है यहाँ पर एक आईसी लगा हुआ है, जो क्लॉक आईसी है, जो फ्रिक्वेंसी को एक जगह से लेकर के दूसरी जगह इनेबल की थ्रू से उसको ट्रांसफ़र किया जाता है। इनेबल के थ्रू से मतलब एक ट्रिगर बेस के माध्यम से कि कोई भी सेक्शन को मान लीजिए एक सेक्शन है क्रिस्टल आईसी, उस सेक्शन को हमने फ्रिक्वेंसी दे दिया। उस फ्रिक्वेंसी को आउटपुट कब करना है, जब सिग्नल आएगा इनेबल सिग्नल, तब के कंडीशन में वो आउटपुट करता है। तो हम क्या करेंगे इस वीडियो के अंदर में यही बताऊंगा कि इसको हमको बाईपास क्या, कैसे करना है। रहने के लिए एकदम इजी है, बस थोड़ा सा डायग्राम की नॉलेज चाहिए, ये आपकी सक्सेसफुल हो जाएगा। इस वीडियो देखने के बाद में ज़रूरी नहीं है कि हर एक क्रिस्टल आईसी ऐसे ही बाईपास होगा, आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। मैं, मैं उसको समझाऊंगा इसके अंदर में, ठीक है। अगर इसके अंदर में देखिए, इस हैंडसेट को अभी हम लोग मान लिया जाए डीसी में हो चाहे डिटेक्टर में, हम जब बूट लेंगे तो वो बूटेबल नहीं होता, कुल मिलाकर के लो बूटिंग बोल सकते हो, पूरा बूटेबल नहीं होता, इसलिए क्योंकि ये सीपीयू को इनेबल कराने का काम करेगा। जो सीपीयू को जो फ्रिक्वेंसी दिया जाता है क्रिस्टल का, वो फ्रिक्वेंसी इसके अंदर में मिसिंग होता है ये क्रिस्टल आईसी की वजह से, ठीक है। तो इसको सामने वाले ने जो तोड़ा है तो इसको बाईपास करने के लिए वो मेहनत किया है, बट ये सक्सेसफुल नहीं हुआ है। ये काउंटर का सेट है तो दिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस जितने भी यूवी पेस्ट लगाया है इसको हम सबसे पहले हम उखाड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद हम अपने अनुसार से इसको बाईपास करेंगे। उसको एक एक करके समझाते जाऊंगा आपको।
यहाँ पर हम्म यहाँ पर एक आईसी लगा होता है, क्रिस्टल आईसी। तो इसी को हमको क्या करना है, बाईपास करना है। इसके लिए हमको क्या क्या करना पड़ेगा, मैं एक एक करके एक एक करके आपको स्टेप बाय स्टेप समझाते चलूँगा, ताकि आपके पास में कभी भी आए ना तो ये आपके लिए आसानी हो जाएगा बाईपास करना, ठीक है। तो यहाँ पर जो आईसी लगा था वो चार और चार आठ, आठ बॉल की आईसी है, ठीक है जी। तो इस आठ बॉल के आईसी के अंदर में कौन-कौन से इम्पोर्टेंट है और कौन से लाइन को कैसे हमको बाईपास करना है, इसको इस वीडियो के माध्यम से हम सीखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं क्लीन कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखो, ये है आठ बॉल की आईसी, लेकिन इस आठ बॉल के अंदर में एक दो तीन चार बॉल, चार बॉल इसमें का मिसिंग दिखा रहा है, ठीक है, और दो और दो चार बॉल इसमें का है। तो इसमें कौन-कौन सा बॉल किस किस चीज़ के लिए है, इसको पहले मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको। सबसे पहले मैंने बोर्नियो ओपन करके उसकी बीट मैप से मैं पहले क्लियर करता हूँ कि इसके लिए क्या-क्या चीज़ चाहिए यहाँ पर। ये देखिए, यहाँ पर जो U two double zero two ये वाली जो आईसी है, यही हमारी क्रिस्टल आईसी, यही टूटा है इसके अंदर में ये वाली। और हमको ज़रूरत पड़ेगा बीट मैप का। यदि बीट मैप नहीं है ना तो उसकी कोई भी सेम आईसी का डायग्राम भी उठा करके आप क्लियर कर सकते हैं डॉट के माध्यम से कि डॉट किस साइड में है और पहला नंबर क्या आएगा, ठीक है जी। तो यहाँ पर मैं आता हूँ पावर आईसी के पास में जो क्रिस्टल आईसी है, ये है, ये वाली हमारी क्रिस्टल आईसी, ठीक है, ये वाली। तो इस क्रिस्टल आईसी में से मैं सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि इसमें से इम्पोर्टेंट कौन-कौन सा है। यहाँ पर देखिए, दो तो ग्राउंड है, एक एनसी है और दो दो चार एक पाँच बॉल हमारी इंपॉर्टेंट लाइन है। तो ये पांचों बॉल कौन-कौन से काम के लिए है, इसको हमको जानना है। तो यहाँ पर हम बोर्नियो के अंदर में क्या करेंगे, शो पैड इन्फो जो लिखा होता है उसमें हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखो, सबसे पहला ए वन है वोल्टेज सिस्टम। वोल्टेज सिस्टम बोलने का मतलब ये है कि हमारी वीपीएच पावर, ठीक है जी। दूसरा है हमारा A P T C एक सौ ट्वेंटी सिक्स मेगा हर्ट्ज और तीसरा है बी वन, ठीक है। यहाँ पर कोई नाम नहीं दिया है, इसके कैपेसिटर के साथ में एक फिल्टर के रूप में लिया गया है इसको, ठीक है। उसके बाद में आते हैं टी सी एक्सो इनेबल।
तो इनेबल मतलब ये क्या कौन सा लाइन है, इस क्रिस्टल आईसी जो है इसको वो इनेबल कराने का काम करता है कि जैसे ही यहाँ पर ई एन आएगा तब ये अपनी फ्रिक्वेंसी आउटपुट करके जहाँ पर भेजना है उसको भेजने का काम करता है। उसके बाद में ये एक है जो मेन टी सी एक सौ छब्बीस मेगा हर्ट्ज इन लिखा हुआ है, ठीक है। ये तो आपको क्लियर आता होगा, अकेला हूँ उसके अनुसार से मैं इसको मेन डिस्प्ले में ही जोड़ दिया हूँ। तो यहाँ पर देखो हमको इम्पोर्टेंट क्या चीज़ है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और बताना मैं चाहूँगा, इसके अंदर में ये हमारी वोल्टेज सिस्टम है, मतलब वीपीएच पावर। यदि जो ये काउंटर वाला है उसने यदि ये वीपीएच पावर को कहीं और कोई बॉल में यदि टच कर दिया होगा या तो उसके साथ जम्फर अगर कर दिया होगा गलती से, तो ये मुश्किल है सेट ऑन होना। मान जाए सीपीयू के लाइन में अगर दे दिया होगा और सीपीयू कुछ डैमेज हुआ होगा ना, तो वहाँ पर मैं नहीं बोल सकता। बट यदि वीपीएच जो पावर है इस जम्फर को कहीं और जगह न लगा के डायरेक्ट यहाँ लगाया होगा तो दिक्कत नहीं है, उससे हैंडसेट कुछ नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, हमको ओनली सिर्फ दो जम्फर देने की ज़रूरत है। एक इनपुट आ रहा है उसको आउटपुट में हमको क्लियर करवाना है। तो यहाँ पर मैं छोटा सा इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, इसमें भी समझ आएगा आपको। यहाँ पर देखो ये हमारी क्रिस्टल आईसी है, ठीक है, आठ लेग का, जैसे इसमें आप इसके अंदर देख पा रहे हो, ये दो वॉल, ऊपर के दो वॉल और ये दो, ये दो और ये दो। तो यहाँ पर सबसे पहले हमको वीपीएच, वीपीएच को हमको जम्फर देने की ज़रूरत नहीं है, पहली बात तो। यहाँ पर यदि आप वीपीएच का जम्फर देते भी हो तो पर भी कोई मतलब का नहीं, क्योंकि हम यहाँ पर आईसी यूज नहीं करने वाले। और ये जो वीपीएच आएगा उस ओनली सिर्फ एक आईसी के लिए एक एक्टिव वोल्टेज रहेगा, मतलब उस आईसी के लिए खाना रहेगा, ठीक है। हमको तो खाना देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम आईसी यूज नहीं करने वाले, हम इसी को बाईपास करने वाले हैं। थोड़ा सा शॉर्टकट में बना रहा हूँ, ठीक है, इतना में आपको समझ आ जाएगा, लेकिन थोड़ा ज़्यादा स्पीड, थोड़ा स्पीड रहेगा ये वीडियो। तो यहाँ पर क्या करूँगा, वीपीएच पावर का हमको कोई जम्फर नहीं देना है। दूसरी बात, हमको इनेबल सिग्नल जो है E N, E C X O E N जो लिखा हुआ है, इसकी हमको जम्फर देने की ज़रूरत नहीं है। ये कहाँ से आ रहा है, अगर इसको देखोगे तो ये पावर आईसी से सीपीयू के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, हमको इसकी ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, यहाँ पर फिर से पिन में आते हैं तो हमारा यहाँ पर वीपीएच पावर, तो ये तो डायरेक्ट इसके साथ में है और ये लाइन इसके साथ जुड़ा हुआ है, तो हमको वीपीएच पावर देने की ज़रूरत नहीं है। ओनली सिर्फ हमको दो चीज़ क्लियर करना है। यहाँ पर जो मेन टीसीएक्सओ है जहाँ से आ रहा है और जहाँ हमको भेजना है वो हमारी एपीटीसीएक्सओ है, तो हमको यही चीज़ करना है कि जो इनपुट आ रहा है उसी को हम उसके ऊपर में बाईपास करेंगे। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं देख रहा हूँ, उसके अनुसार से मैं बता रहा हूँ। यहाँ पर देखो पहला जो नंबर है ये वाली, ठीक, ये हमारी वीपीएच पावर है और ये हमारी आउटपुट है, ठीक है, ये जो टूटा हुआ है यहाँ से, और ये वाली पिन हमारा जो टूटा है ये इनपुट है, इस यही मेन है, यहीं से हमको जम्फर निकालना पड़ेगा। जम्फर निकाल के उसके मेन लाइन को हमको देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं जैसे क्लिक कर रहा हूँ, क्लिक करने के बाद में ये कहाँ जा रहा है, सबसे पहले इसको हम ध्यान देते हैं। तो यहाँ पर देखो एक डब्ल्यू टी आर के पास जा रहा है, ठीक है, और आया कहाँ से है ये, इस क्रिस्टल आईसी से। तो यदि मान ले जाए यहाँ से कनेक्शन क्रिस्टल से यदि आया है तो यहाँ पर वैल्यू आएगा, क्रिस्टल के साथ में यदि जुड़ा है तो हम इसको स्केच करेंगे और इसको चेक करेंगे क्या यहाँ के से वहाँ तक जुड़ा है कि नहीं जुड़ा है। और यहाँ पर हम देखेंगे कि वहाँ से लेकर के हमको एक कनेक्शन देना पड़ेगा आउटपुट में, मतलब यहाँ पर क्या करना होगा मैं थोड़ा समझा रहा हूँ। हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से एक जम्फर उठा करके यहाँ देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर देखो ये टूटा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक जम्फर उठा करके यहाँ दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और हो रहा है, ये हमारी आउटपुट है, तो देखिए आउटपुट कहाँ जा रहा है, यहाँ पर एक कैपेसिटर है, कैपेसिटर नंबर है सी तीन सौ चौवन, और यहाँ से इधर जा रहा है और नीचे में जो लगा हुआ है सी तीन सौ चौवन, सॉरी एक मिनट रुको, हाँ सी तीन सौ चौवन ऊपर वाला है और नीचे वाला हमारा है सी तीन सौ तिरपन। ये दो कंपोनेंट का नाम यहाँ पर दिया हुआ है और लगभग लगभग मेरे अनुसार से यहाँ पर एक रजिस्टर यूज किया जाता है जो लोएस्ट वैल्यू का होता है, उसको हमको नहीं लगाएंगे तो भी चल जाता है क्रिस्टल वाली लाइन में, ये वाली सेक्शन के अंदर में, क्योंकि मैंने बोला कि मैं पहले कर चुका हूँ लेकिन दूसरे मॉडल में किया था। तो हमको क्या करना पड़ेगा कि एक तो जम्फर हमको यहाँ से उठा करके हमको यहाँ देना पड़ेगा, और यहाँ से देने के बाद में ये लाइन तो टूटा हुआ है, ठीक है। तो यदि यहाँ से हम यहाँ दे रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ से फिर हमको यहाँ देना पड़ेगा, क्योंकि ये बीच में कोई कंपोनेंट नहीं है, क्योंकि रास्ता टूट जाएगा उसमें। या फिर एक और काम कर सकते हैं आप, आप क्या करोगे, यहाँ से एक जम्फर उठा करके यहाँ देंगे और यहाँ से एक जम्फर उठा करके यहाँ देंगे, ये ऐसे हमारी बाईपास हो जाएगा और हैंडसेट चालू भी हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी जम्फर करके दिखाता हूँ और क्यों चालू होगा उसको भी यदि आपको समझना है तो ये क्लियर सी बात है, यहाँ से आपको ये जम्फर यहाँ देना है। लेकिन मैं यहाँ पर क्यों घुमाने के लिए बोल रहा हूँ, क्योंकि ये दोन-, दोनों कंपोनेंट हमारे गायब है इस सेट के अंदर। ये देखिए यहाँ पर नहीं लगे, यदि ये लगा होता हमको कुछ करने की जरूरत नहीं था, यहाँ से एक जम्फर उठा के हम यहाँ पर दे देंगे ना, हमारा काम हो जाता। यहाँ से एक जम्फर उठा लेते हैं और उसको दे देता हूँ यहाँ, और यहीं से उसी जम्फर को लेकर के दे दूंगा यहाँ, हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। हाँ, लेकिन एक चीज़ है, यदि ये सर्किट में अगर प्रॉब्लम होगा, एक मिनट समझा रहा हूँ, यदि ये लाइन जहाँ गया है, ये लाइन यदि ब्रेक होगा आगे से तो उसके लिए फिर से एक जम्फर की ज़रूरत पड़ सकता है। लेकिन फिलहाल अभी मैं इसको चेक करेंगे तो यहाँ पर बोलने का मतलब ये है कि ये देखो, ये जो लाइन है इसमें मैंने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद में देखो यही लाइन कहाँ जा रहा है, <clears throat> CPU के अंदर में। ये देखिए, ये ठीक, यहाँ पर एक कंपोनेंट लगा हुआ है। अगर ये लाइन कटा हुआ तो हम यहाँ पर इस रजिस्टर या तो कैपेसिटर जो भी लगा है इसमें हम जम्पर कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा है सी एक सौ एक, ठीक है, और यहाँ से सीधा गया होगा ये सीपीयू के अंदर ये। तो यदि ये लाइन ब्रेक होगा ये लाइन ना, तो हम यहाँ जम्फर दे सकते हैं, यहाँ भी काम हो जाएगा। लेकिन फिलहाल हम क्या करेंगे, क्योंकि जम्फर जो यहाँ से जुड़ा हुआ है वो जो जुड़ा होगा वो यहाँ से जुड़ा होगा, तो यहाँ तो टूटा नहीं है ना, तो लगभग लगभग कनेक्शन नहीं कटा होना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले <clears throat> इसकी जम्फर प्रोसेस करते हैं, उसके बाद पहले चेक करके देखेंगे क्या एक्चुअल में हमारा हैंडसेट चालू हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यदि चालू हो रहा है तो, तो और मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, अगर नहीं हो रहा होगा चालू तो हम फिर आगे प्रोसेस को मैं इसी के अंदर में मैं क्लियर कराते जाऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे रखा हूँ वैसे तो सबसे पहले इसको मैं स्केच कर देता हूँ यहाँ, क्योंकि यहाँ पर तो प्रिंट ऑलरेडी दिख रहा है, इसको थोड़ा सफाई कर देता हूँ मैं। ये बोर्ड में से मैं कोई भी चीज़ निकाला नहीं हूँ, क्योंकि ओनली सिर्फ मेरे को जम्फर देना है, कोई S M D S M D नहीं चलाना है, तो डिस्प्ले लगा है ऑलरेडी, ठीक है। हम इसको पेंट करेंगे। जो पहले जो किया था जो लड़का, उस वो गलती हम नहीं करेंगे, क्योंकि उसने क्या किया था, ओनली जम्फर मार के डायरेक्ट पेंट किया था, ठीक है। तो वैसा नहीं, पहले तो चेक करना चाहिए कि चालू हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, आपको डिस्प्ले में यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि हमने ये तीसरे नंबर वाले में से डायरेक्ट यहाँ जम्फर दिया और यहाँ से यहाँ दिया है। यदि हम इसको डायरेक्ट यहाँ भी दे देते, ठीक, तो चालू नहीं होता, वहाँ से फिर एक जम्फर हमको यहाँ देना पड़ता, क्योंकि यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर समझना थोड़ा सा मैं, देखो अगर मैं यहाँ से डायरेक्ट यहाँ नहीं देता तो ये आउटपुट कैसे में होता, सॉरी इनपुट। तो इनपुट के लिए इनपुट की एक लाइन इस आउटपुट में देना पड़ेगा, ये हमारी आउटपुट है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ जंपर हमने इसलिए नहीं दिया क्योंकि ये बीच से कटा हुआ है, ठीक है। और प्लस दूसरी बात, यहाँ पर ये जो कंपोनेंट है, दो कंपोनेंट, वो यहाँ से गायब है। तो मैंने क्या किया है, सी वन से डायरेक्ट ए टू को जंप जंपरिंग किया है, लेकिन ए टू के कनेक्शन में जंपर किया है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से लेकर के मैंने पहले यहाँ दिया और यहाँ से एक लाइन घुमा करके यहाँ, तो कुल मिला करके वही है सेम ओ में जैसे करते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ, ठीक है। तो सेम टू सेम मैंने जम्फर किया है। आपके पास में कभी भी अगर टूटा हुआ आएगा ना तो इसी टाइप के आप जम्फर कर लेना, आपका हैंडसेट ओके हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि मैंने किया हुआ है इसलिए मैं इसको ओपनली आपको बोल रहा हूँ कि ये आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ, मैं लगाता हूँ ये बैटरी। अब बैटरी लगाने के बाद में इसको हम चालू करते हैं, ये देखिए, ठीक है, हमारा हैंडसेट ऑन हो चुका, ठीक है। तो इसके अंदर मैं जो बाईपास किया हूँ ना, इसमें ज़्यादा दिमाग खाने वाला सर्किट नहीं है, बस थोड़ा सा डायग्राम का नॉलेज चाहिए। वो डायग्राम की नॉलेज के अनुसार से आपको ओनली सिर्फ क्या करना है, इनपुट को आउटपुट से जंपर देना है। मेरे पास तो दोनों कंपोनेंट गायब था तो मैंने घुमा के दिया। आपके पास में कंपोनेंट रहेगा ना तो डायरेक्ट हमारी जो सी वन पिन में से ए टू वाली पिन में सीधा जंपर कर देना, सिंगल, वो आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। शायद इसके अंदर में बैटरी नहीं है, बस मैं आपको चार्जिंग लगा के दिखाता हूँ। प्रोसेस हो रहा है, ऑन हो रहा है, बैटरी डाउन हो सकता है क्योंकि बंद हो गए थे अभी। इसमें थोड़ा सा लंबा लग रहा है हैंडसेट चालू होने में, और ये आपकी प्रॉब्लम उसका नहीं है। फिलहाल मैं इसको काम करता हूँ, चार्जिंग देखते हैं कितने परसेंट है। मैंने बैटरी को बाहर निकाल दिया, बैटरी को डाल दिया और यहाँ पर मैं चार्जिंग कनेक्ट चार्जिंग कनेक्ट किया हूँ। देखिए चार्जिंग लोगो आ गया। यहाँ पर देखते हैं परसेंटेज आता है कि नहीं आता है।
ये देखिए चार परसेंट है यहाँ पर बैटरी, ठीक है। ये हमारा हैंडसेट ओके हो गया। प्लस इसके अंदर में बस वही चीज़ था मेरा समझाने का कि हम इसको भी बाईपास कर सकते हैं, कभी भी लाइफ में यदि आता है तो आप इजी तरीके से इसको बाईपास कर सकते हो, जो सर्किट मैंने बताया। बस आईसी चेंज होगा तो पिन अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। अच्छा लगा होगा वीडियो, लाइक ज़रूर दीजिएगा और एक कमेंट ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। नमस्कार।